Hello friends, expert technical tube में आप सबका स्वागत है। आज का वीडियो है वो आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा। आज का वीडियो है वो 4 screen trading setup पे है। मतलब आप सोच होंगे इसमें कॉमन क्या है कि 4 स्क्रीन तो पहले, इसमें ये प्रॉब्लम कॉमन है कि ये बिना ग्राफिक, विदाउट graphics card के साथ आप ये 4 स्क्रीन बना रहे हैं विदाउट जीपीयू। अभी तक आपको ये पता था कि जीपीयू के बिना आप 4 स्क्रीन नहीं चला सकते, लेकिन इस वीडियो में आपको पता लगेगा कि इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसे करना है कि आप इसमें 4 स्क्रीन बड़े आसानी से चला लेंगे। तो इसके लिए मैं एक्चुअली कॉन्फ़िगरेशन बता रहा हूँ आपको, प्रोडक्ट जो, जो गाइड कर रहा हूँ कैसे इसको चूज़ करना है, कैसे आपको सिलेक्शन करनी है, वो चीज़ मैं यहाँ पर गाइड कर रहा हूँ। तो आप इस वीडियो में बने रहें और चलते हैं मेरे क्रोम ब्राउज़र पे, वहाँ पे आपको पता लगेगा। वहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि आप इसको कैसे बनाएंगे वहाँ पे। तो चलिए अब मैं क्रोम ब्राउज़र पे आ गया हूँ अपने इस पे, और यहाँ से आपको दिखाता हूँ कि इसको आप कैसे, ये देखिए सबसे पहले जो मैंने लिया है वो है एमएसआई का। इसमें आप देखेंगे एमएसआई का ये जो motherboard है वो एमएसआई का motherboard मैंने लिया है, एमएसआई प्रो सीरीज, ठीक है। ये इसलिए लिया है कि इसके अंदर आपको 4 डिस्प्ले पोर्ट मिल जाते हैं, मतलब 2 DP मिल जाता है और 2 HDMI मिल जाता है। अब जब ये 4 आई ओज मिल जाएंगे आपको तो आप आसानी से इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो ये सिलेक्शन करने में इसमें भी बहुत सारे मॉडल आते हैं, तो वो ध्यान से आप लीजिएगा क्योंकि इसके अंदर भी अलग-अलग टाइप के हैं जो देखने में मॉडल आपको सेम लगेंगे, लेकिन हो सकता है किसी में एक आई ओ पोर्ट कम हो, किसी में कुछ हो। तो जो मैं लिंक डालूंगा उस पर ही आप बाय करें तो बेहतर रहेगा। तो अब चलते हैं, मैं इसका थोड़ा डिटेल दिखाता हूँ आपको, और उसमें आप देखेंगे कि ये क्या है। Motherboard मैं ज़्यादा टाइम क्यों लगाता हूँ सिलेक्शन करने के लिए। ये देखिए, ये Motherboard का प्रो एमएसआई का pro B sixty six sixty M A WiFi D D R four ये इसका मॉडल नंबर है, इसको ध्यान रखिए। जिसमें देखिए ये सारे आपके जो लगे हुए हैं वो इसके अंदर हीटसिंक्स के साथ हैं ये सब, तो आपको इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये देखिए ये वी आर एम्स के लिए हीट सिंक दिया हुआ है, हीट सिंक, और ये है, ये भी वी आर एम्स के लिए है, और ये आपका जो है वो है N V M V, M V N V M dot two के लिए है, ठीक है। तो और ये आपका जो है ये, ये आपका graphics card के लिए है। तो इसमें अगर फ्यूचर में आप इसमें graphics card भी लगाना चाहें तो भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये स्लॉट दिया हुआ है, दो graphics card आप यूज़ कर सकते हैं। एक ये graphics card जो है, ये graphics card ऊपर वाला ये जेन फोर है, जनरेशन फोर, और ये graphics card जो है वो जेन थ्री है। यही डिफरेंस है। मीन्स आपके अंदर इसके अंदर जो स्पीड थोड़ी कम मिलेगी उसी graphics card के, इसके अंदर जो लेटेस्ट graphics card लगाएंगे उसकी स्पीड ज़्यादा मिलेगी, बस ये डिफरेंस है। अब नीचे चलते हैं और देखते हैं इसके अंदर और आपके फीचर्स आपके लिए क्या है। तो ये देखिए इसमें सारे आपके इसके मिलेंगे आप प्रोसेसर लगाने के। और ये बोर्ड है कनेक्टिविटी आप देख रहे हैं। हाँ अब ये देखिए कनेक्टिविटी में अब आपको दिखाता हूँ इसके अंदर जो आप देख रहे हैं, एक तो पी एस टू आपका पी एस टू है, कीबोर्ड माउस के लिए, जो पुराना कीबोर्ड वाला आता है ना माउस आता है तो उसके लिए। ये यूएसबी है 2.0, ये भी वही है। और ये देखिए ये है एक डिस्प्ले पोर्ट, और ये HDMI, ठीक है, ये डिस्प्ले और एक ही HDMI, ये चार आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। यही इस Motherboard की खासियत है। ट्रेडिंग के लिए ये Motherboard बहुत ही अच्छा है, आप इसको आराम से चला सकते हैं। और ये दो यूएसबी है 3.0 और ये 3.2 जेन, जेन 2 का है। और इसमें ये देखिए ये वाईफाई भी मिल रहा है आपको, ये वाईफाई एंटीना भी लग जाएगा, वाईफाई मिलेगा आपको। और वाईफाई का भी बहुत बढ़िया इसके अंदर इसकी स्पीड आएगी, क्योंकि ये मेरे ख्याल 2.5 गीगाहर्ट्ज़ तक का सपोर्ट करता है। और ये ऑडियो पोर्ट है, इसकी ऑडियो आईसी जो है, ऑडियो कोडेक, वो भी बहुत बढ़िया है। तो अब चलिए इसके बाद देखते हैं। ये देखिए टू पॉइंट फाइव जी का है लैन पोर्ट इसका। और मतलब टू पॉइंट, ये देखिए, ये मल्टी स्क्रीन, ये देखिए, आप इसमें मल्टी स्क्रीन चला सकते हैं। इस एक स्क्रीन ये है, एक स्क्रीन ये है, एक स्क्रीन ये है, तीन स्क्रीन तो ये बंदा चला रहा है। आप एक और लगा सकते हैं, चार स्क्रीन आपके इसके अंदर चला सकते हैं इसमें, इस कार्ड के साथ। सबसे बड़ी खासियत ये है, देख लीजिए, एक, दो और ये तीन, और ये आपका सीपीयू रखा हुआ है जो है। तो इसमें आप चार भी चला सकते हैं, तीन भी चला सकते हैं, दो भी चला सकते हैं, एक तो चलेगा चलेगा। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको अगर पहले दो स्क्रीन लेनी है तो दो स्क्रीन लगा लीजिए। अगर आप monitor नहीं ले सकते हैं, दो स्क्रीन लेना, बाद में आपका पैसा पैसा फंड आ जाए, तीन करना, तीन को जोड़ दीजिए, चार, फिर चार आया तो चार को जोड़ दीजिए। ये बेनिफिट इसके अंदर है जो आपको इसमें motherboard में वन टाइम यूज़ वो करना है, इन्वेस्टमेंट करना है, लेकिन आगे जाके आप इसका एक्सटेंशन भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, अपने बजट के अकॉर्डिंग। इसमें वॉइस सॉफ्टवेयर अपडेट है, ऑडियोज़ के हैं, सिक्योरिटीज़ हैं। ये देखिए कैपेसिटर्स इसके देखिए कितने हाई क्वालिटी ऑडियो कैपेसिटर्स हैं। और ये ऑडियो का कनेक्टर्स हैं, इसके अंदर भी एक गोल्ड प्लेटेड, गोल्ड कनेक्टेड वो लगे हुए हैं। तो ये है। अब इसका आप सोच रहे होंगे प्राइस देखने को, मैं एक बार आपको स्पेसिफिकेशन दिखा दूं, स्पेसिफिकेशन और डिटेल बता देता हूं कि और थोड़ा अच्छा लगे आपको। ये देखिए एल जी ए सत्रह सौ के लिए ये मैंने लेटेस्ट जनरेशन बोला है, तो ये लेटेस्ट जनरेशन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Twelve generation and thirteen generation दोनों के लिए यूज़ हो जाएगा। Intel B sixty sixty six sixty chipset है, मेमोरी ड्यूअल है, मतलब इसके स्लॉट चार है मेमोरी के, और एक सौ अट्ठाईस जी बी तक का ये सपोर्ट करता है। दो पी सी आई स्लॉट हैं इसमें, मैंने बताया था ना, एक जेन जेन थ्री और एक gen four. P C I X one एक है। साटा, आप इसमें SATA drive S S D SATA भी लगा सकते हैं, एस एस डी साटा आप लगा सकते हैं इसके अंदर। वो है चार, चार है, मतलब S S D SATA. M dot two, जो एम डॉट टू है वो दो हैं, मतलब N V M V M dot two के दो स्लॉट हैं। और टी पी एम हेडर भी है, वाईफाई ब्लूटूथ भी है, और यू एस बी का आपने देख ही लिया है। ये सब चीज़ें हैं जो आपको काफ़ी ये आपको फ्रेंडली ये लगेगा। Motherboard आपको ऐसा लगेगा कि बहुत कुछ रियलटेक का audio L eight nine seven codec है इसके अंदर। डिस्प्ले पोर्ट देखिए दो है और एच डी एम आई दो है। तो operating station window eleven and window ten sixty four bit supported है। तो ये आप ले सकते हैं और इसको आप बाय करके मैं लिंक दे दूंगा, उसमें बाय कर सकते हैं। चलिए अब मैं इसका लिंक दिखाता हूँ, इसका प्राइस दिखाता हूँ वो कितने का है। तो चलते हैं, ये देखिए अमेजन के साइट है, ये इसका मॉडल नंबर है और यहाँ पे ये मॉडल नंबर, ये आप जरूर ध्यान दीजिए क्योंकि ये model number B sixty six B B six sixty M A ये ए वाला है, इसके आगे बी हो या सी हो वो नहीं लेना है, एम ए लेना है, एम बी हो तो वो नहीं लेना है, एम एच हो तो वो नहीं लेना है, उसमें आपको दिक्कत होगी, एम ए लेना है, B six sixty M A ये मॉडल नंबर है। तो वैसे तो मैं लिंक दे दूंगा, लिंक से आप ले लेंगे तो बढ़िया रहेगा। वैसे आप ऑफलाइन ट्राई करना चाहे तो ऑफलाइन पे, लेकिन नंबर यही होना चाहिए तो आपको चार डिस्प्ले मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो इसके अंदर देखिए ये ये एंटेना लगा हुआ है आपका, वाईफाई का एंटेना है, और ये motherboard का है, और ये देखिए, देख रहे हैं आप। तो इसमें आप आराम से तीन चार डिस्प्ले, यानी कि चार डिस्प्ले आराम से चला सकते हैं। फोर डिस्प्ले के लिए बहुत बढ़िया है, फोर डिस्प्ले। और इसका जो प्राइस है वो देख रहे हैं आप, सत्रह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये ऑनलाइन प्राइस है आज की डेट में। तो इस चीज़ को आप बाय कर सकते हैं, एक सौ अट्ठाईस जी बी रैम लगा सकते हैं, graphics card फ्यूचर में आपको अपग्रेड करना तो graphics card में लगा सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल अभी ज़रूरत नहीं है। तो इसको आप ने देख लिया। अब मैं चलता हूँ इसका प्रोसेसर जो मैंने चूज़ किया वो प्रोसेसर बताता हूँ आपका है क्या है। तो इसका प्रोसेसर जो मैंने लिया है वो लिया है ट्वेल्थ जनरेशन का, ट्वेल्थ जनरेशन आई फाइव, मतलब ये देखिए आप ट्वेल्थ जनरेशन आई फाइव। इसका जो इंटेल का है बारह चार सौ, ये इसका मॉडल नंबर है प्रोसेसर का, ट्वेल्थ जनरेशन का ये प्रोसेसर है, ठीक है। इस प्रोसेसर का जो प्राइस है वो सोलह हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये है। देखिए इसका वारंटी जो है वो तीन साल की है, motherboard की भी वारंटी तीन साल की है। ये देखिए motherboard की भी वारंटी जो है वो तीन साल की है, प्लस इसकी वारंटी भी तीन साल की है। तो तीन तीन साल तक तो आपको कुछ सोचना ही नहीं है। ये देखिए motherboard की वारंटी जो है ये भी तीन साल की वारंटी है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए तो D D R four supported है, ये डी डी आर फाइव नहीं है, क्योंकि डी डी आर फाइव में अभी अब motherboard नहीं आया है, डी डी आर फोर में तो आए हुए हैं इसलिए आपको मिल रहा है ये, डी डी आर फाइव अभी नहीं आया है। और लेकिन बहुत बढ़िया motherboard है, मैंने देखा है और यूज़ भी किया है, और बहुत आप इसको ले सकते हैं। ये प्रोसेसर ले सकते हैं। इस प्रोसेसर में आप देखिए four point four gigahertz, six core और ट्वेल्व थ्रेड का प्रोसेसर है ये, देख रहे हैं, सिक्स कोर और ट्वेल्व थ्रेड का प्रोसेसर है, अच्छी स्पीड है।
और उसके बाद चलते हैं रैम की तरफ़। तो मैंने रैम जो लिया है वो क्रुशल के लिया है, सोलह जी का। उसकी जो कॉस्ट आ रही है बहुत बहुत ही रिजनेबल रेट विथ इसकी जो वारंटी आप मिलेगी देखिए, पहले तो आप प्राइस देख लीजिए, सत्ताईस सौ नाइन्टी सेवन का है, मतलब बहुत छब्बीस सत्ताईस सौ को आपको मिल जाएगा ऑफलाइन में, आप इसको ले सकते हैं। और इसकी वारंटी जो देख रहे हैं वो दस साल की वारंटी के साथ आता है, टेन ईयर्स। तो इसको कुछ सोचना नहीं है। दो चीज़ आपको मैंने तीन साल के वारंटी दिखा दी है, प्लस ये दस साल की वारंटी, तो कुछ सोचना नहीं है। सोलह जी बी, सोलह जी बी, बत्तीस, क्योंकि आपका जब डिस्प्ले आप चला रहे हैं तो आपको रैम ज़्यादा चाहिए होगा। तो आप, मैं रेकमेंड करूँगा कि पहले आप सोलह जी बी ले लीजिए। अगर देखिए कि कुछ डिस्प्ले में लैग आ रही है, कुछ आ रही है, तो आप इसको एक और रैम बढ़ा सकते हैं सोलह जी बी का, बत्तीस जी बी ले लें, तो ये बहुत स्मूथली रन करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आप, इसलिए मैंने इस अच्छा वाला रैम आपको यूज़ किया है जो दस साल की वारंटी के साथ है। तो इसके तरफ से भी आपको बेफिक्र हो जाना है कि इसमें कोई प्रॉब्लम आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम आएगी तो कस्टमर केयर है, सर्विस सेंटर, वहाँ जाकर रिप्लेस करा लीजिए। उसके बाद मैंने लिया है स्टोरेज। स्टोरेज है वो एंट स्पोर्ट सिक्स नाइन्टी का है और ये पाँच सौ बारह जी बी का है, पाँच सौ बारह जी बी का स्टोरेज है। N V N V N V M V जो स्लॉट है उसमें लग जाएगा ये। और इसकी जो स्पीड है वो 3.1 जी पी एस की स्पीड है, मतलब इकतीस सौ एम बी पर सेकेंड रीड है, और राइट स्पीड है जो है वो इक्कीस सौ एम बी पर सेकेंड, ठीक है। तो ये चीज़ आप ले सकते हैं। इसके जो रेट है वो चौबीस सौ पाँच रुपये है ऑनलाइन। ऑफलाइन ट्राई करेंगे तो वो आप देख सकते हैं, वो भी आपको सौ डेढ़ सौ रुपये वहाँ भी आपको रियायत मिल सकती है, तो वहाँ भी ले सकते हैं। उसके बाद ये तो हो गया जिसमें आप अपना सॉफ्टवेयर वगैरह रखेंगे, यानी कि जो विंडो रखेंगे वो इसमें रखेंगे क्योंकि स्पीड अच्छी आएगी। अगर इससे काम चल जाता है आपका तब तो यही रहने दीजिए, फिर आगे नहीं लेना है। अगर नहीं चलता है तो इसका ऑप्शन मैंने एक और दिया है। ये क्रुशल का है पाँच सौ जी बी का, ये टू नाइन डबल थ्री का है, ये भी ले सकते हैं, साटा ले सकते हैं, या आप ये दो ले सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि दोनों लग जाएगा वहाँ पे, क्योंकि इसका जो एक टीवी है वो महंगा है, आप इसको दो लेंगे तो वो सस्ता पड़ेगा। आप देख लीजिए, मैं इसका भी दिखा देता हूँ। ये भी है, ये आपको टू नाइन डबल थ्री का पड़ेगा। ये sata S S D है, लेकिन ये और भी motherboard में लग सकता है, इसलिए इसको आप ये ले सकते हैं। अगर आपको किसी laptop वगैरह में भी अगर वो लगा के यूएसबी इसका कन्वर्टर लगा के laptop में यूज़ करना चाहें तो उसमें यूज़ कर सकते हैं। इसका प्राइस है two double two nine double three. ये एम एक्स में है, एक बी एक्स आता है वो सस्ता आता है, वो मैंने नहीं लिया। एम एक्स पाँच सौ जो मॉडल है वो लिया है, ये महंगा आता है और इसकी स्पीड बहुत ही बेहतर होती है। और इसकी वारंटी जो है वो भी देखिए पाँच साल की वारंटी के साथ आता है। और एंट स्पोर्ट जो है वो आता है आपके तीन साल की वारंटी, ये डिफरेंस है। एंड स्पोर्ट जो है वो तीन साल की वारंटी के साथ आता है और वो पाँच साल की वारंटी के साथ आता है। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इसको कौन सा लेते हैं। मैंने तो अपना दोनों दोनों अच्छे हैं, दोनों बढ़िया हैं, दोनों आप ले सकते हैं, दोनों लग जाएंगे आपके अंदर, क्योंकि साटा के चार पोर्ट हैं और Nvme के दो पोर्ट हैं, तो आप लगा सकते हैं इसको। अब उसके बाद चलते हैं आगे। कैबिनेट मैंने चूज़ किया है, कैबिनेट है आपका पावर सप्लाई के साथ, एंड स्पोर्ट्स का पावर सप्लाई है, 500 वाट का पावर सप्लाई लिया है मैंने, इसमें इनबिल्ट है और बहुत ही बेहतरीन कैबिनेट है। इसमें आपको ग्लास मिल जाएगा, ये देखिए ग्लास का है, ये यहाँ पे ग्लास है, ये ये देखिए। और ये आपका दो साल के वारंटी के साथ आपको ये पावर सप्लाई आता है। टोटल इसकी जो कॉस्ट आ रही है वो कॉस्ट है आपके फोर सेवन सिक्स सेवन, क्योंकि पावर सप्लाई ये जो लिया हुआ है मॉडल, ये जो ब्लैक कलर का, ये 500 वाट में है, ये पावर सप्लाई लगभग लगभग 2000 की आती है, 2000 से 2200 की यही पावर सप्लाई अलग अलग जाएंगे तो इतने की मिलेगी। और 2700 का आपका ये कैबिनेट है, बहुत बढ़िया कैबिनेट है। आप इसमें जो देखेंगे, और इसमें एक मिनट में दिखाता हूँ, देखिए 120 mm का फ़ैन मिल जाएगा आपको इसके अंदर, ठीक है। और इसके अंदर आप दो साल की ये वारंटी मिल जाएगी। ट्रांसपेरेंट स्लाइड पैनल स्लाइड कर लगा सकते हैं। और इसमें आपके दो सपोर्ट एच डी टी के मिल जाएंगे, एस एस डी के मिल जाएंगे, पी सी आई स्लॉट सात सात पी सी आई स्लॉट आप डाल सकते हैं इसके अंदर, इन फ्यूचर में डालना चाहें तो। और लिक्विड कूलर का भी है 120 ट्वेंटी एम एम और 240 एम एम का फ्रंट में आप लिक्विड कूलर भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत बढ़िया चीज़ है ये, आप इसको ले सकते हैं। नहीं तो आप ऑफलाइन में जो भी आपका कैबिनेट और पार्सल मिला वो ले सकते हैं, लेकिन मैंने आपको ये भी एक गाइड किया है। उसके बाद है, अब ये चीज़ तो आपने बना लिया, पीसी बन गया, लेकिन आप चलाएंगे कैसे? तो मैंने ये भी लिया है, ये देखिए, ये है D P to H D M I, display port to H D M I converter. ये देखिए display port to H D M I converter, और ये जो है गोल्ड प्लेटेड है, इसमें जंग नहीं लगता है। मटेरियल जो है बढ़िया चीज़ है, गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर से देखिए तो। और ये ऐसा लगेगा, आराम से पीछे लग जाएगा। ये देखिए, ये आपका यहाँ लगेगा, लेफ्ट, आपके पीछे लगेगा इसके डिस्प्ले पोर्ट में, और ये आपके यहाँ से केबल निकल के ये लगेगी। ये आप देख रहे हैं, ये ये इस टाइप से लगेगा। ये देखिए, ये जो है यहाँ से ये देखिए, ये आपका यहाँ पर वो अडेप्टर लगा हुआ है, ये ये अडेप्टर है, यहाँ से केबल निकल के ये फिर इसमें चला गया। तो HDMI केबल तो आपको मिलेगी जब आप monitor लेंगे, और ये आप ले लेंगे तो आराम से इसको लगा के चला सकते हैं monitor में। मैं सारा सॉल्यूशन दे रहा हूँ, इससे कि आपको दिक्कत ना हो। लेना आप नहीं लेना वो आप देख लीजिएगा इसमें। तो ये जो है सिक्स नाइन्टी एट का आता है, यानी कि सात सौ का एक है। आ, तो आप इसको ले सकते हैं। दो आपको लेने पड़ेंगे, दो डीपी पॉट है, दो ये लेने पड़ेंगे। और केबल तो आपको monitor लेंगे तो monitor के साथ आएगी, पुराने monitor है तो आप नया केबल ले सकते हैं, उसका भी मैंने सॉल्यूशन दिया। केबल जो है वो पेयर है दो, दो का पेयर जो है ये देखिए Amazon basic high speed HDMI cable, छः फीट इसके लेंथ है, दो पैक है वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ में। ये वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ में ये मिल जाएगा आपको केबल। ये देखिए ये भी गोल्डन में है, प्लेटिंग गोल्डन प्लेटिंग में है, और ये ऐसा लगता है, ये देखिए डिवाइस कंपेटेबल ये है आपका, डिवाइस में लग जाएगा, तो आप इसको ले सकते हैं। अब इसके बाद रह गया monitor. आप सोच रहे होंगे monitor, monitor में भी दिखाता हूँ। ये देखिए एसर का monitor है ये 22 इंच। मैंने इसलिए 22 इंच लिया कि 22 इंच इनफ है आप देखने के लिए, मुझे तो अच्छा लगता है 22 इंच। और ये देखिए 100 हर्ट्ज़ का है, सबसे बेहतरीन 100 हर्ट्ज़ इसके रिफ्रेश रेट है, ठीक है। और इसका जो प्राइस है वो लगभग लगभग पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे, यानी कि छः हज़ार के लगभग ऑनलाइन मिल रहा है। और ऑफलाइन आप ट्राई कर सकते हैं, ये आपको फिफ्टी एट हंड्रेड के करीब मिल जाना चाहिए। वन मिली सेकेंड इसका रिफ्रेश रेट है, ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव यानी कि बाईस इंच का फिकल फ्री है। और इसमें जो आप देखेंगे इसके अंदर जो है आपको दिया हुआ है, ये देखिए एक HDMI और एक VGA। तो HDMI आपको इसके अंदर लग जाएगा और VGA लग जाएगा। ये देखिए HDMI VGA, और बहुत ही प्यारा लुक है, देखिए कैसा लग रहा है, देख रहे हैं। तो ये ले सकते हैं, और नहीं तो आपको इससे बड़ा तो चाहिए तो वो भी मैंने दिखा हुआ है। ये सत्ताईस इंच का है, वो भी एसर नाइट्रो के नाम से आता है, और ये भी हंड्रेड हर्ट्ज़ का है, फिकर फ्री है। और इसमें भी एक आपको मिल जाएगा, इसके अंदर आपको मिलेगा एक VGA और एक VGA और दो HDMI। ये देखिए एक VGA port मिलेगा, दो HDMI port मिलेगा, आप कुछ और भी चला सकते हैं इसके अंदर। तो ये इसका जो प्राइस है वो नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये यानी दस हज़ार के लगभग ये आएगा। तो आप चॉइस आपके ऊपर है कि आप इसको लेना चाहते हैं या इसको लेना चाहते हैं। चलिए आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप ये बनाएंगे या बनवाएंगे, इसलिए मैं आपको गाइड करता हूँ कि आपको नहीं बनाना आता तो आप मार्केट में जाएं, इस डाटा को लेके जाएं और वहाँ उनसे ये प्राइस ले लें और वो बना लें, या फिर ऑनलाइन मंगाएं और किसी भी कंप्यूटर असेंबल करने वाले को बुलाएं और उसको असेंबल करके पाँच सौ रुपये लेगा और पाँच सौ बना के दे देगा। तो बेहतर है आप इसको बनवाएँ, आराम से बनवाएँ। अब मुझे यहीं वे वीडियो एंड करता हूँ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.